नमस्कार आप देख रहे हैं वी टाइम नियूस बढ़ते हैं जारखन की खबरों की ओर यह सरकार कैबिनेट से पारित की है मुख्यमंत्री को भी पता है 1932 के अधार परिस्थाने निती लागू करना नियाले की अवमानना होगा फिर भी ऐसी योजना बनाई गई जो लागू नहीं हो सकता तमिल नाडू में 1993 में उस समय ततकालिन मुख्यमंत्री करना निदी जी दोदो कमिशन दोदो आयोग बनाकर पूरा बैकवर्ट समाज का सरवेक्षन करके डाटा बेस कि पिछड़ा समाज को जितनी रोजगार सरकारी नौकरी मिलनी चाहिए उतनी नई में पूरी डाटा पेस करके तब नवी इनसुची में सामिल की गई थी लेकिन आपको यह भी बता दूँ 2007 में सुप्रीम कोट ने यह भी आदेश दिया कि 50% से आप आरक्षन नहीं बढ़ा सकते और सुप्रीम कोट ने यह भी आदेश दिया कि नवी इनसुची का सामिल होने के बाद भी सुप्रीम कोट समिक्षा कर सकते उन्होंने पूरी एक्सरसाइज की दो-दो कमिशन बनाया पूरी राज का पिछड़ा समाज का डाटा वेश तैयार किया रोजगार से सम्मंदित शिक्षा से सम्मंदित यह समाज पिछड़ा है तभी जाकर 1993 में यह नमीर सुचि में सामिल हुई थी तो क्या सरकार यह सारी परकिरिया पालन की है तो आनन फानन में जारकन की जनता को धोखा दे रहा है और जो बीस हजार करोण का घोटाला अवेद खनन जो जारकन की आज हर बच्चे के जुबान में उससे भटका ध्यान हटाने के लिए इस तरह के आविधी सम्मत किनों ने यह गोशना किये यह नेड़ने भी विधी सम्मत नहीं आज पैदानिक है इसे लागू करना भी आसंभाव है प्रतित होता है इस तरह यहां के आदिवासी मूलवासी और पिछणों की भावनाओं के सांद यह सरकार खिलवार कर रही है उन्हें धोखा दिया जा इसी को भी आरक्षन देने के लिए मानिये उच्चितम नियाले के आदेश के अनुसार उस रेनी के चात्रों की संखिया और उसके पद्रीद को सुदिश्चित करना आवस्यक होता है एस्पैसिक ग्राउंड आपको देना और यह जो मुख मंत्री जी है जो परिवारवाद की सासन चला रहा है जो अपने आपको राजा समस्त है किस तरह रेवरी को 2% लेलो 4% लेलो 27% लेलो